ये मत कहो खुदा से मेरी मुश्किलें बड़ी हैं, इन मुश्किलों से कह दो मेरा खुदा बड़ा है, मेरा खुदा बड़ा है। चलते हैं आंधियाँ तो। गुड मॉर्निंग दोस्तों। तो आज देखिए मैं ये छत पे सुबह सुबह आई हूँ और सुबह के पाँच बज के पैंतालीस मिनट हो चुके हैं। तो आज मुझे बहुत सारा काम करना था जो कि अपने गार्डन के लिए, उसे और भी सुंदर बनाने के लिए कई दिनों से मैं लगी पड़ी हूँ। तो मैंने खूब सारे DIYs बनाए हैं और बहुत ही खूबसूरत बनाए हैं और किन किन चीज़ों से बनाए हैं वो भी फालतू पड़ी हुई सारी चीज़ों से। तो चलिए देख लेते हैं। तो सबसे पहले तो ये गुल्लक ली है मैंने, जिसे मैंने अपने प्लांटों की बैंक बनाया है। तो इसमें मैं जो भी पैसे सेव किया करूँगी वो अपने प्लांटों के काम में लिया करूँगी। और ये थे जो रोड पे पड़े हुए पत्थर होते हैं, जो सैंड में निकलते हैं, वही मैंने ले लिए चार पांच। तो इन्हें भी मैं अपने गार्डन को सजाने के लिए खूबसूरत सा बना लूँगी। तो पहले तो इन्हें पेंट कर लेते हैं। मैं वाइट कलर से कर रही हूँ, आपको जैसी भी ड्राइंग आती है उसी तरीके से आप करते रहें और कुछ ना कुछ करते रहें। दिन बड़े होते हैं और मैं तो कुछ ना कुछ लगी रहती हूँ। तो ये देखिए मैंने ये वाइट पेंट से कर लिया इन्हें और सूखने के बाद इस पर मैं ड्रॉ कर रही हूँ। ड्रॉ करने के बाद इसमें पेंटिंग बना लूँगी जैसी भी मुझे आती है। तो ये देखिए गुल्लक को वाइट कलर से करने के बाद इस पर अच्छा सा थॉट लिखा है, वो आपको पेंटिंग करूँगी तभी दिखाई देगा। तो हम मेहनत करते रहते हैं तो उसका फल तो मिलता ही है, तो इसीलिए हमेशा मेहनत करते रहिए, फल की इच्छा मत करिए। तो देखिए ये मैंने बैंक ऑफ प्लांट बनाई है, जो कि मैंने आपको बताया है बैंक के लिए, सॉरी प्लांट के लिए बनाया है इसे। तो मैं इस तरीके से इसे ये दो हाथ बनाए नीचे, जैसे प्लांट को सेव करना है उसी तरीके से इस, इस तरफ से मैंने ये फेस बना लिया है। तो ये गुल्लक बन के रेडी है मेरी बैंक प्लांट की। तो और भी मैं कुछ इस पर कर लूँगी जो पत्थर मैंने पेंट किए हैं। तो मुश्किलें तो काफ़ी आती हैं अपने शौक़ को पूरा करने के लिए। शौक़ तो पल ही जाते हैं, पता नहीं कब आ जाता है शौक़, लेकिन उसको पूरा करने के लिए हमें बहुत ही मेहनत से गुजरना पड़ता है, जो कि करता है उसे ही पता चलती है कि कितनी मेहनत होती है। तो देखिए इस तरह से ये खूबसूरत मैंने लड़का और लड़की बनाए जो कि एक नदी किनारे बैठे हुए थे घास में। और ये है लेडी बर्ड, और एक ये डब्बा था, इसे भी मैंने पेंट कर लिया। कहीं ना कहीं काम आ ही जाएगा। गार्डन में तो जो भी चीज़ ले लो, काम आ ही जाती है। तो देखिए इस तरीके से मैंने इन्हें पेंट कर लिया सभी को। और देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। और प्लीज़ से प्लांट, प्लांटों की रक्षा करिए, क्योंकि वो हमें अपना सब कुछ त्याग कर जीवन देते हैं। और ये ले लिए मैंने दो बोतल जो कि मेरे पास कबाड़ में पड़ी हुई थी, मैंने उठा लिया। मैंने कहा देखती हूँ इनसे भी कुछ ना कुछ बना ही लेती हूँ। तो अभी आपको पता ही चल जाएगा कि मैं क्या बनाने जा रही हूँ। तो इसे पहले तो मैंने कट कर लिया है इस तरीके से और इसे अब मैं पेंट कर लूँगी वाइट कलर से ही। मेरे पास इसी टाइम पे ना वाइट कलर का ज़्यादा सब कुछ डेकोरेशन का सामान है तो मैं इसीलिए ज़्यादातर वाइट पेंट ही यूज़ कर रही हूँ, क्योंकि वाइट पेंट और रेड पेंट एक ऐसा है जो कि ये दोनों पेंट उभर के आते हैं एकदम ग्रीन में। तो देखिए ये मैंने इस पर फेस बना लिए और ये मैं रैबिट बना रही हूँ, जिसमें ये छोटे छोटे प्लांट लगा दूँगी। और इनका कुछ बारिश में भी नहीं बिगड़ता, अच्छे से रहती है ये। आप कहीं भी रखिए, इंडोर आउटडोर, हमेशा सालों साल यूँ ही चलते हैं और काफ़ी टाइम से प्लांट भी अच्छे से चलते हैं इसमें। तो तभी तो बोलते हैं, ये मत कहो खुदा से मेरी मुश्किलें बड़ी हैं, इन मुश्किलों से कह दो मेरा खुदा बड़ा है। तो मेहनत के आगे कोई भी चीज़ नहीं रुकती, अगर आप मेहनत करोगे तो सफलता ज़रूर मिलती है, चाहे वो लेट से मिले। और जो सफलता लेट से मिलती है उसका कुछ आनंद ही अलग होता है। तो फल की इच्छा ना करें, अपनी मेहनत करते रहें। तो देखिए ये मेरे बेटे ने बनाया था, जो खूबसूरत सा है काफ़ी, और मेरी तो ड्राइंग ऐसी है छोटी मोटी सी, लेकिन उसने मुझे वीडियो नहीं बनाने दी। तो देखिए ये बन के तैयार है। और ये ले ली मैंने एलईडी बल्ब, जो कि फ्यूज़ हो जाती है, तो इसे मैं वाइट कलर से पेंट कर लूँगी। और ये वो ले लिए, सॉरी थोड़ी सी चाहिए एम सील, जो कि इसके ये फेस बनाना है मुझे, तो वो अच्छे से चिपक जाएगी, इसे कवर कर लेगी। एम सील नहीं है तो आप क्ले ले सकते हैं। तो इस तरीके से मैं इसमें लाइनिंग कर लूँगी ब्लैक कलर से। तो ये हनी भी कितनी खूबसूरत बन के तैयार है। और ये मैंने प्लास्टिक की एक हार्ड वाली पॉलीथीन होती है, कवर होता है जैसे, उसे लगा दिया पंख के तरह बिल्कुल। और देखिए कितनी खूबसूरत लग रही है। तो यही छोटी छोटी चीज़ों से हम अपने गार्डन घर को यूँ ही बना बना के सजा सकते हैं। और ये हैं सारे कैप्स जो कि बोतलों के होते हैं। तो एक में मैंने होल कर लिया, बाकी का रंग बिरंगे ले लिए ये। हाँ इस तरीके से आप इन्हें लगा के और चिपका लें। इन्हें मैं ग्लूगन से लगा लूँगी। ग्लूगन या फेविक्विक से ही चिपकाएँ, उसे अच्छे से चिपक जाते हैं। तो देखिए इस तरीके से फ्लावर जैसे बना लें। और इसे भी मैं गार्डन में ही यूज़ करने वाली हूँ। और ये मैंने ले लिया है प्लास्टिक का छोटा सा पाइप, इसे मैंने इसके अंदर डाल के और चिपका लिया है और बाकी का एक लकड़ी लेके कील इस तरीके से लगा दे। तो ये फ्लावर फिरकी कितनी खूबसूरत लग रही है देखिए। तो ये सारा आइटम मैं ऊपर लेके आ गई हूँ देखिए छत पे, जहाँ मेरा छोटा सा गार्डन है। तो इस तरीके से मैंने लगा भी दिया है। तो आप देख ही रहे हो गर्मी कितनी हो रही हो रही है। तो गार्डन की इस टाइम तो बेचारे ऐसे ही चल रहे हैं, हालत ख़राब है। तो देखिए इस तरीके से मैंने सारे इन्हें रख दिया लगा के और कितना खूबसूरत लग रहा है। और इसमें प्लांट लगा दिए हैं। अभी मैंने परमानेंट नहीं लगाए हैं, बस ऐसे ही रख दिए हैं इसमें। तो इस तरीके से आप बनाकर नई नई चीज़ें अपने गार्डन को सजाएँ, अपने घर को सजाएँ और खूबसूरत बनाएँ। थोड़ी मेहनत लगती है लेकिन अच्छा लगता है। देखिए इस तरीके से प्लांट इसमें आप लगा सकते हैं। तो कैसा लगा वीडियो? अगर अच्छा लगता है तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और अपना ख्याल रखें। गर्मी बहुत है। फिर मिलती नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ओके, बाय बाय।